दोस्तों, कई बार औलाद कुछ ऐसे कर्म कर बैठती है कि माँ बाप को मजबूरी में आकर के कुछ उल्टे सीधे कदम भी उठाने पड़ जाते हैं। आज की घटना में कुछ ऐसा ही होता है। यहाँ पर एक खूबसूरत लड़की और गांव का आशिक दोनों घर से फरार हो जाते हैं और फिर पिता ने बेटी के लिए उठाया कुछ ऐसा कदम और उसकी लाश मिलती है नहर के किनारे पर। आखिर क्या हुआ था इस घटना में, पूरी सच्चाई यहाँ पर हम जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना Rajasthan ke dhaulpur के मानिया थाना क्षेत्र के बकचोली गांव की है। बकचोली गांव के अंदर एक नहर है। उस नहर के किनारे जब गांव के लोग सुबह सुबह घूमने के लिए निकल रहे थे तो वहीं पर एक लड़की की लाश उस नहर के किनारे पर मिलती है। अब वह लोग जब उस लड़की की लाश को देखते हैं तो वह बड़ी उसकी दुर्दशा की गई थी। उसकी गर्दन में उसके दुपट्टे को इतनी बुरी तरह से लपेटा गया था कि उसकी मतलब जब तक हत्या ना हुई तब तक उसको खींचा गया होगा और फिर उसी में गांठ लगा करके उसको बंधे के बंधा ही छोड़ दिया था और फिर उस लाश को वहीं पर नहर किनारे डाल दिया गया था। यानी कि गांव के लोग जब भी उस लाश को देख रहे थे तो वह यही उनके मन में विचार आ रहा था कि आखिर कौन इतना निर्दयी है जिसने इतनी बुरी तरह से एक बच्ची की जान ले ली। पुलिस को बुलाया जाता है, गांव के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, पुलिस आती है, लाश को अपने काबू में लेती है और एसएचओ माखन सिंह इस केस की पैरवी करते हैं। लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है और यहाँ पर पहचान करवाई जाती है कि क्या कोई इस लड़की को जानता है, लेकिन कोई भी उस लड़की को यहाँ पर जानता नहीं था। अब यहाँ पर पुलिस के सामने एक चुनौती यह भी है, होती है कि अब इस लड़की की पहचान किस तरह से की जाए जिससे कि इस केस का खुलासा हो पाए। उसका फोटो वगैरह खींच करके पुलिस इधर उधर व्हाट्सएप ग्रुप्स में और इधर उधर चिपका देती है और अपने खबरी समाज में भेज देती है। तभी क्या होता है दोस्तों, एक खबरी ने पुलिस के सामने आकर बताया कि साहब, आप खड़गपुर में एक आदमी है बिरोगी जाटव, बिरोगी जाटव के पास जाइए, क्योंकि उसकी एक बेटी थी 18 साल की और जिसका नाम था उपासना, और वह 3 साल पहले अपने आशिक के साथ गांव से फरार हो गई थी। क्योंकि पुलिस ने कहा था कि कोई फरार हुआ है उसके बारे में जानकारी निकाल कर लाओ, खबरियों से यह कहा था। तो यहाँ पर खबरी बताता है कि वह हुई तो 3 साल पहले थी, लेकिन उसी को आप गिरफ्तार करिए, उसके पिता बिरोगी जाटव को, और वहाँ से कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर मिल जाएगी। अब पुलिस यहाँ पर बिरोगी जाटव के घर पहुँचती है और जैसे ही पूछताछ करता कर रही थी पुलिस बिरोगी जाटव के घर के बारे में, तो बिरोगी जाटव घर से फरार हो जाता है। पुलिस जब वहाँ पर पहुँचती है तो वहाँ पर बिरोगी जाटव नहीं मिलता है और फिर एक दो दिन की दबिश में पड़ोस में ही किसी गांव के अंदर बिरोगी जाटव छिपा हुआ मिल जाता है और उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब उससे पूछा जाता है कि आखिर मामला क्या है और तुम पुलिस को देखकर भाग क्यों रहे थे। अब दोस्तों यहाँ पर पुलिस उसको फ़ोटो दिखाती है तो वह सारा राज यहाँ पर खोल देता है और कहता है, साहब यह मेरी बेटी जिसका नाम उपासना है यह है।
यहाँ पर दोस्तों विरोगी जाटव, जिसकी बेटी का नाम उपासना है, यह बाप बेटी हैं और घर परिवार है पूरा। जो बेटी उपासना होती है वह एक नितिन नाम के लड़के से प्यार करने लगती है और नितिन नाम के लड़के से जब प्यार करती है तो उसके पिता को पता चलता है और पिता अपनी बेटी से मना करता है और कहता है कि यह नितिन जो है ये दूसरी जाति का है, इससे हम तुम्हारी शादी नहीं करवा सकते और ना ही यह बात अच्छी है। गांव के अंदर इस तरह से लड़कियां प्यार नहीं किया करती हैं क्योंकि सभी के साथ भाई बहन का रिश्ता जो होता है गांव के अंदर। तो यहाँ पर अब जो पिता होता है बिरोगी जाटव, वह बेटी से खिलाफ था। लेकिन अब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर अब उसकी बेटी उपासना और नितिन घर से दोनों फरार हो जाते हैं और दूर जा कर के वह शादी कर लेते हैं। और शादी जैसे वह कर लेते हैं तो अब समाज के अंदर बिरोगी जाटव की परिवार की बदनामी होती है। बिरोगी जाटव अब बाहर निकलना बंद कर देता है। बड़ी शर्म आती है कि उसकी 18 साल की बेटी गांव के ही एक नितिन जो कि दूसरी जात का है उसको लेकर भाग गई और उसके साथ शादी कर ली। अब यहाँ पर जो बिरोगी जाटव होता है उसके परिवार का बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है, उनको शर्म लगती है और गांव वाले भी उनके बारे में उल्टी सीधी बातें करने लगते हैं। अब कुछ दिनों के बाद जब उसकी बेटी ने शादी कर ली थी, शादी करने के बाद वह अपने प्रेमी जिसका नाम होता है नितिन, उससे कहती है कि अब तो घर वाले शायद मान ही जाएंगे। तो नितिन और उसकी बेटी जो होती है यानी कि प्रेमिका उपासना, उपासना सोचती है कि अब मैं घर जाती हूँ, घर वालों को मना लूँगी। तो शादी करने के बाद उपासना घर आ जाती है और आकर के अपने पिता को और अपनी माँ को सारी बात बता देती है कि मैंने उस लड़के के साथ शादी कर ली है और अब मैं उसी के साथ रहूँगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर माँ बाप बड़े क्रोधित होते हैं और अपनी लड़की को अब अपने घर में कैद करके रख देते हैं। और कैद करने के बाद अब देखते हैं कि अभी भी उनकी बेटी फ़ोन पर या किसी भी तरह से अपने प्रेमी से बात कर रही होती है। तो माँ बाप परेशान होकर अपनी बेटी को उसके मामा के घर छोड़ देते हैं। मामा के घर छोड़कर ये कहते हैं कि इसका ध्यान रखना, लेकिन बेटी तो बेटी थी, उसने शादी जो की थी वह अभी भी अपने प्रेमी यानी कि अब तो वह पति बन चुका था, उससे लगातार कांटेक्ट में थी। अब मामा भी ये कह देते हैं कि भाई ये हमारे घर नहीं मानेगी और यह तो मानती ही नहीं है, तो अभी भी उस लड़के से बात करती है। अब क्या होता है, जो बिरोगी जाटव होता है वह फिर अपनी ससुराल जाता है और अपनी बेटी को अपने साथ ले आता है। और अपने साथ लेकर वह रास्ते में आ रहा था तो रास्ते में एक गांव के पास एक नहर पड़ती है और वहां आकर वह अपनी बेटी को फिर से समझाने लगता है कि तू हमारे साथ अच्छा नहीं कर रही है, हमारी पहले ही समाज में बहुत बदनामी हो चुकी है और अभी भी तू मान नहीं रही है। लेकिन बेटी को तो वही भूत सवार था और बेटी अभी भी यही कहती है कि मैं तो उसी के साथ रहूँगी बापू, तो मुझे क्यों रोकती हो, जब मैंने उसको अपना पति मान लिया है। अब यहाँ पर पिता को गुस्सा आ जाता है और उसी के गले में जो उसकी चुन्नी पड़ी हुई थी उससे उसके गले को घोंट देता है। शाम का समय था जब वापस लेकर आ रहा था, नहर के किनारे वह चल रहे थे, सुनसान इलाका था। अब वह पिता अपनी बेटी की गर्दन में उसी की चुन्नी को लपेट करके उसको मतलब ज़ोर से खींच देता है और जब तक उसके प्राण ना निकल जाते तब तक उसको छोड़ता नहीं है। थोड़ी देर में उसकी बेटी की तड़प तड़प कर मौत हो जाती है और अब उस बेटी की लाश को वह वहीं पर नहर के किनारे पर डाल करके अपने घर पहुंच जाता है। दोस्तों, अब क्या होता है, वह समझता है कि अब चलो फंद कट गया है और अब पुलिस के सामने जब ये सारी सच्चाई आती है तो पुलिस उस पिता को गिरफ्तार करती है और उस आशिक का भी पता लगा रही है पुलिस। वह आशिक नितिन, वह भी घर से फरार है, उसको भी पुलिस ढूंढ रही है, जल्दी उसको भी गिरफ्तार करेगी। और यहाँ पर इस तरह से इस मामले का खुलासा होता है, यानी कि बेटी ने घर वालों के खिलाफ जाने की कोशिश की और फिर पिता ने ही उसकी जान ले ली। दोस्तों, यहाँ पर जब माँ बाप अपने बच्चों की करतूत को देखते हैं, सबसे पहले तो उनको बदनामी का सामना करना पड़ता है समाज के अंदर। और जब बेटी और बेटे नहीं मानते हैं तो फिर कोई कोई माँ बाप तो धैर्य रखता है, लेकिन कोई कोई माँ बाप जल्दबाजी में उल्टे सीधे कदम उठा जाता है। जैसा कि यहाँ पर इस पिता बेरोगी जाटव ने उठाया और बेरोगी जाटव ने अपनी बेटी को ही जान से मार दिया। लेकिन अब उसकी ज़िंदगी भी सदा जेल के अंदर ही कटेगी, वह भी सुखी नहीं रहेगा। उसने भी गलत ही किया है, बेटी ने भी गलत किया था, माँ बाप की मर्जी के खिलाफ भागी थी। लेकिन कानून के अंदर तो कोई भी लड़की किसी के साथ भी शादी कर सकती है, कानून के हिसाब से तो यह सही था सारा कुछ, लेकिन पिता और समाज और परिवार के हिसाब से बिल्कुल गलत था। तो ऐसी ऐसी घटनाएं समाज के अंदर हो जाती हैं। उन बेटियों से मैं कहना चाहता हूं जो जल्दबाजी करती हैं शादी ब्याह की, माँ बाप कभी भी अपने बच्चों का बुरा नहीं चाहते हैं। माँ बाप की मर्ज़ी से शादी की जाए, कभी भी जल्दबाजी ना की जाए, क्योंकि ऐसी जल्दबाजियों में बड़ा नुकसान हो जाता है, लोगों की जान तक चली जाती है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।